हेलो, नमस्कार दोस्तों, मैं सुधा मिश्टा के अले बरड़ा पे आप सभी का स्वागत करती हूँ, हम सब पढ़ रहे हैं हिंदी, हिंदी में वर्ड माला टॉपिक हमारा चल रहा था, वर्ड माला में हम सब कल के वीडियो में पढ़ चुके हैं, आज को टॉपिक हमें स्ट सवर हमने कल पढ़ा था, ठीख है, तो वेंजन, हमने देखा आ से आ तक के वणों के बारे में, कि सवर हैं, आयोगवा हैं, उनकी क्वालिटीज क्या-क्या हूँ, हमने पढ़ लिए कितने प्रकार के होते हैं, वेंजन स्टार्ट करते हैं, वेंजन के लिए सबसे पहले हम स और वेंजल स्वर की सहायता से, स्वर की सहायता से बोले जाते हैं, ठीक है, जैसे जैसे हमने कहा कर, जो हम इसको अलग करेंगे, वण विच्छे इसका करेंगे, तो क्या होगा, का प्लस आ, इसमें का, का आप बोलके देखें, का, का भी हो रहा है, इसके नीचे क्या यह लगता है, हलन्त लगता है, ठीक है, यह जो नीचे लगता है, इसको क्या बोलते है, हल बोलते है, और जब यह किसी शब्द के साफ लग जाता है, तो वो हलन्त कहलाता तो इसमें अब कौन कौन से हैं वो हम देखते हैं का से ग्यातक बोले जाने वाले शब्द जो होते हैं वो वेंजन होते हैं का से ग्यातक ठीक है तो इसमें अब कौन कौन से बेंजन की क्या-क्या विसेश्था है और क्या है उसके बारे में अब हम पढ़ेंगे इसको जानने के लिए बेंजन को सबसे पहले थोड़ा सा बेंजन ऐसे नार्मल तोर पे 33 होते हैं कुछ और मिस सयुक्त बेंजन भी होते ह करेंगे जैसे यह हमारा मुई होता है बेंजन जो बोले जाते हैं वो मुऊ के आधार पे बोले जातें यह हमारी आख हो गई मुँख हम थिक मुख हमने खोला और थोड़ी जादा अच्छी नहीं है तो यह हमारा आया, यह क्या हो गया हमारा कंट हो गया क्या हो गया कंट कंट से जब हम थोड़ा और ऊपर आएंगे तो हमारी क्या है तालू स्टार्ट हो जाती है ठीक तालू उसके बाद थोड़ा सा उपर आए तो यहां हमारा होता है मूरधा फिर दंथ और फिर यहां बाहर क्या होता है फोश्ट इसको बोलते हैं ठीक तो जो हमारे वेंजन का निरधारण होता है इन ही क्या धार पर होता है जैसे हमें स्टार्ट करते हैं प, ख, ग, ग, अंगा ठीक च, च, ज, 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 य, त, थ, द, ध, ध, अन, त, थ, द, ध, ध, न, प, ख, ब, भ, भ, म, यह हमारे मेंजन होते हैं ठीक है तो जो इसका वर्गी करण होता है इसको क्या क्या क्याते हैं? क्या है क्या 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 क्य है कंट से क्या बोला जाता है कवर्ग उससे नीचे चवर्ग आता है चवर्ग तालू से whatever, बोला जाता है ठिक ब्लैकस्टवा, उसके नीचे तावर्ग यहळग जाता है मौौvändधा से फिर तावर्ग यह बोला जाता है धन्त से और पवर्ग जो है यह बोला जाता है ओष्ट शे ING electG मैं बगल में लिख दे रही हूँ। कर दूब है तो च सब्सक्राइब इसको कैसी आपते फॉजसेए इसको जतर से कैसी में अगे। देखें, तालू से जुड़ती हैं, तो वो यह तालवे बनजन हो जाते हैं, मूर्धन व कौन से होते हैं, ताठा दाड़ा अणा. हमारी जीब देखिए मूर्धा पे टच करती है जब हम टाठा डाठा अना बोलते हैं ठीक ये हो गए हमारे मूर्धने बंजन दंत बंजन जब हम ताठा दाधा ना का उचारण करते हैं तो हमारी जीब जो होती है वो हमारे दांत में टच होती है बोलके देखिएगा तो ये ह कोई रोल नहीं हो इसका उच्छारन पूर्ट से होता है तो यह हमारे होस्ट बेंजन हो गए ठीक है इतनी चीजे आप नोट कर लीजे काफी इंपॉर्टन्ट है इसको अभी मैं लिख दे रही हूँ एक दो तीन चार पांच इसकी नंबरिंग काफी इंपॉर्टन्ट है इसल आ गई इतनी बात समझ में अब इसके बाद हम एक दो बोलते हैं एक जैसे यह हमारा ड़ और धा है इसका एक और भाग होता है प्रकार होता है ड़ और धा ठीक इन बेंजनों को क्या कहा जाता है उच्छिप्थ बेंजन क्या कहते है उच्छिप्थ बेंजन बेंजन ग्जाम में क्वेशन ऐसे बन सकता है कि बेंजन कौन कौन से हैं उसके नीचे बिंदी है यह हो गए हमारे बेंजन थीख फिर एक्जाम में question एक और बेंजन से आ सकता है कि नासिक बेंजन कौन कौन से होते हैं कौन कौन से बेंजन नासिक बेंजन यानि नासिक बेंजन का अर्थ ही होता है जो बेंजन नाक से बोले जाएं तो इसमें देखिए अंगा इया अडा ना मा इसको बोलने में ये बेंजन किस से होता है नाक से होता है तो ये नासिक बेंजन हो गए नासिक बेंजन अगर पूछता है तो अंगा इया अडा ना मा तीक है ये हो गए नासिक बेंजन आ गई बात समझ में ठीक अब मा तक पढ़ा इसके बाद आता है या रा ला वा की बात आती है ठीक इसमें से या और वा इनको क्या कहा जाता है अर्धस्वर तो ऐसा कॉशन आ सकता है वे कौन से वेंजन हैं जो अर्धस्वर कहे जाते हैं ठीक है तो इसको हम नोट कर लेते हैं अर्द स्वर अर्द स्वर किने कहते हैं या और वा को या और वा जो है ये अर्द स्वर हैं क्यों अर्द स्वर हैं क्योंकि कई जगा स्वर की जगा पर इनको यूज किया जाता है जैसे हमने लिखा गाएं गाएं है गाए का बहुचर गाएं तो जब हम इसको कई जगा गाएं लिखा मिलता है और कई जगा गाएं लिखा मिलता है ठीक है या फिर हम बात करते हैं कही जगा कववा लिखा मिलता है और कववे को ही कव आ लिखा मिलता है तो ये देखे है ना ये स्वर तो ये बेंजन की यूज हो चुका है ये भी स्वर बेंजन उच्छारण दोनों का एक ही है तो या माताएं तो यह दोनों जगा इस सबतरा की चीजों में यह स्वर की जगा यूज हो सकता है इसलिए इन दोनों को या और वा को अर्ध स्वर भी कहा जा सकता है अब इसमें बज़ता है रा और ला ठीक है? इनका भी नाम है अपना देख लीजे लुन्धित बेंजन और एक है पार्षविक बेंजन पार्षविक बेंजन एक है इसमें जब इसके उचारण की हम बात करते हैं देख लुन्धित बेंजन हो गया कैसे जब हम लुश बहु刚ण करते हैं तो जीव हमारी गूम जाती है तालू से सथो चोटी है जीव हमारी गूम जाती है तो हमारी जीव क्या होती है आंदर की तछरफ भूमती है जिससे घर मतल्लाब अंदर की स्वरी जीव की तरह घूम जाती है यानि कि घर्षान होता है तो इसको हम क्या कहते हैं लुंठिद बेंजन फिर यहां आता है रा ठीक है इसको पार्श्विक बेंजन रा रा का जब मुझे चारण करते हैं तो जीव हमारी थोड़ी सी दाथ के तरफ मुरती है रा और जो वायू है वो बाहर की तरफ निकलती है तो इसलिए इसको पार्श्विक बेंजन कहा जाता है ठीक है नोट डाउन कर लीजे शरी एक यह पें गलती हुँ तो यह हमारा हो गया लुंठित बंजन और यह पार्श्विक बंजन। इसको मैं रब करती हूँ और आगे की बेंजन के बारे में बताती हूँ उच्छित बेंजन, नासिक बेंजन, अर्दस्वार, लुंठित बेंजन, पार्श्वेग बेंजन इतनी से बेंजन की बाते हो गई इसको मैं रब करती हूँ और चीजे आपको बताती हूँ इसके बाद आता है हमारा नमबर शा, शा, शाहा यारा लावा के बाद शा, शा, सा, हा ठीक, question आता है कि ओश्म बेंजन ओश्म बेंजन उनकौन से होते हैं, ठीक है तो ओश्म बेंजन की जब बात होती है तो श, श, स, हा ठीक है, इसको ओश्म बेंजन क्यों कहा जाता है क्योंकि इनके उच्चारण में एक अंदर से गर्म हवा बाहर निकलती है ठीक है, तो इस वज़ा से इनको ओश्म बेंजन कहा जाता है ठीक, एक और आता है, इस पर्ष बेंजन एक question आ सकता है कि इस पर्ष बेंजन कौन से होते है ठीक, इस पर्ष बेंजन आपके होते है जो हमारे का से लेके मा तक के जितने भी बेंजन होते है यह कहीं न कहीं इस पर्ष होके निकलते हैं तो का से मा तक के बेंजन, इस पर्ष बेंजन होते है ठीक एक और आता है इसपर्श संघर्शी मेंजन ठीक यह होते हैं सुरी च च च ज और ज यह चारो इस पर संघर्शी इनको जो हम बोलते हैं तो यह तक एक बोलता है और आ इक आर गाति हो के और जहर्शन सा प्रतीत होता है तो इस वज़ज़ा से इसपर्श संघर्शी बेंजन ठाजाता है इस पर ural बात आते हैं संयुक्त बेंजन की संयूक नाम से ही इस पंच्ट है कि दो इसमें वन्जन मिले हुए हैं संयूक वन्जन ठीक है छा प्रे ग्या और श यह चार होते अब किन किन चीज़ों से यह संयूक होते है जै इसमें इसका संयूक जन होता है का हो काफ और शाय से ठीक इसका कन कान से अख्षर होते हैं ता और रा इसमें जा और यह ठीक इसमें शाथ और रा ठीक है? तो इनके वज़ें ये दो अक्षरों के संयोग से बंद मिलते हैं इसलिए इनको संयोग्त वेल्जन कहा जाता है इसको भी नोट डाउन कर लीजे ठीक? इसको रब कर रही हूं अब एक और क्वेशन बन सकता है कि अन्तस्थ वेल्जन किसे कहते हैं? क्या? अन्तस्थ वेल्जन तो ये इतने जो हमारी वेल्जन होते हैं ये क्या है? अन्तस्थ ठीक है? इन्ही को यहां लिख देते हैं य, र, ल, व, श, स, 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 ठीक है? ये अन्तस्थ वेल्जन होते हैं एक और क्वेशन बन सकता है आपका वेल्जन से अघोस और सघोस से आता है अघोश तो ये हमने नम्मरिंग की है अघोश ठीक है? तो पहला और दूसरा वर्ण जो होता है ये क्या होता है? अघोश ठीक है? इसके अलावा ये तीन अघोश होते हैं ठीक? तो पहला और दूसरा सारे पांचो वर्ण में से पहला दूसरा है मैं लिखे दे रही हूँ पांचो वर्ण से एक है? पहला और दूसरा खा, खा, चा, छा, ठा, ठा ठा, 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 ठा और इसके अलावा शा, सा, सा यानि कि दो पंचे, दस ग्यारा, बारा, तेरा टोटल कितने होते हैं? तेरा, इसको भी लिख दे रही रही हूँ शा, सा और सा यहनी कि टोटल 13 हमारे सग्धोस होते हैं अब अग्धोस होते हैं अगला नाम आता है सग्धोस का यह हमारे जब अग्धोस हो गए तो बाकी यह 3, 4, 5 क्या हो गए? सग्धोस तीन, चार, पांच और यह पांचो वर्ग से ऐसे ही नोट कर लीजेगा समझाने के लिए भी इसको मैंने रखा है यह 3, 4, 5 जो है यह किसमें आएंगे? सग्धोस पांचो वर्ग से ठीक है? Blood, और इसके अलामा यारालावा यारालावा और इसके अलामा स्वर में से आ से आव तख ठीक है? सारे स्वर यह सब किसमें आते हैं? सग्धोस में आते हैं आगई बात समझ में? अब दो और बोले जाते हैं है अल्प प्राण और महा प्राण अल्प प्राण जैसे नाम से ही इस पर्ष्ट है कि जिनके उच्चारण में प्राण वायू का प्रेशर कम हो वो होते हैं अल्प प्राण फिक है तो अल्प प्राण में एक तीन और प्राण ये तीन आते हैं यानि कि जिसको बोलने में कम एनर्जी लगे एक तीन पाँच पाँचो वर्ग से इन को बोलने में देखे एक तीन ज्यादा निकलते है और चा में एक तीन और पाँच सभी हर्गिके ये अल्प प्राण होते हैं ठीक है अब आता है दूसरा महा प्राण इसके अलामा सारे स्वर भी होते हैं आसे आउता सारे स्वर ये अल्प प्राण में आते हैं अब अगला आता है महा प्राण या महा प्राण ठीक है महाप्राण में जो इसके बचते हैं एक तीन पांच हो गया यानि की दो और चार ठीक है यह और क्या बचता है शा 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 और स ये तीन महाप्राण में आ जाते हैं आपके ठीक आ गई बात समझ में इतना नोट दाउन करिए बस थोड़ी इसी चीज़ें और बचती हैं वह मैं आपको बता देती हूँ इसको अब आपने उतार लिया होगा यहां पर मैं आपको लिख दे रहे हूँ एक और है दंतोष्ट वेंजन दंतोष्टे जो दात और होट दोनों से बोले जाते हूँ वे दंतोष्ट वेंजन कहलाते हैं जैसे वा वा फा इसमें दात और होट दोनों की सहायता ले जाती है ठीक है वा और फा जिसमें दोनों का सही योग हो जैनी कि दात वा फोट दोनों के सही योग से बोले जाते हैं ठीक है वो दंतोष्ट वेंजन कहलाते हैं अब एक और बचता है आपका दंतमूल या वर्ट से वेंजन क्या वर्ट से यहां इनको दंतमूल कहते हैं दंत मूल वेंजन ठीक है यह दात की जड़ों से दंत यानि दात के मूल से यानि जड़ों से जो बोले जाते हैं ठीक है तो इसमें कौन से आते हैं सा जा रा ला सा जा रा और ला यह चार बेंजन ऐसे होते हैं जो दात की जड़ों के सहायता से बोले जाते हैं साजारला जिनमें कही ना कहीं दाथ के जड़ों पे टेच उप होता है या उनका सायोग लगता है तो दंतमूल बेंजन या वर्टस बेंजन कहे जाते हैं ठीक है तो बेंजन से रिलेटेड जितने भी question आते हैं वे सारे आप मैंने इसमें include करा दिया है इसके अलामा स्वर बे chances नहीं है इसको आप note down करिए इसको आप पढ़िए याद करने की कोशिश करिए कोई doubt आता है comment section में आप लिखिए आपके लिए एक नया वीडियो पेस्ट किया जाएगा किसी तरह का कोई doubt आता है ठीक है कोई दिक्कत होती है तो आप बताईए hopefully note कर लिया होगा कोई दिक्कत आती है तो आप comment section में लिखिएगा वीडियो आपको पसंद आता है तो like, subscribe, share जरूर करिए मिलते हैं नए वीडियो में नए topic के साथ वीडियो का exam आपको clear करना ही है मैं आपका वीडियो का exam clear करवा कर ही रहोंगी और आप ये वीडियो देखत रही है वीडियो का exam जो री exam होने आला है इसके रामबंदर होगा UPSI, UPSC, UPSC सबसे related जो भी exam होते हैं all teaching related exam TAT, super TAT, CTAT, HTAT, REIT, DSSB, सभी तरह के exam के लिए काफी महतकून topic है आप इसको जरूर देखिए इसको बिलकुल कंधस्त कर लीजे मिलते हैं नए वीडियो में नए content के साथ तब तक के लिए धन्यवास